bhaiyajigadi.
दोस्तों, Maruti Suzuki की celerio ये एक ऐसी hatchback है जो अपने आप में काफ़ी अंडररेटेड है, जहां की Maruti की ऑल्टो और वैगनार इतने अच्छे सेल्स के नंबर को अचीव करती हैं, वहीं पर celerio जो है वो बेशक थोड़ा सा पीछे रह जाती है। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये celerio का zxi+ variant यानी top of the line variant आपके सामने खड़ा हुआ है, जो कि साढ़े छः लाख रुपए एक्स शोरूम में आपको कॉस्ट करता है। लेकिन इस गाड़ी के बारे में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ही प्रैक्टिकल हैं, बहुत ही सही हैं और उन पैरामीटर्स पर इस गाड़ी के लिए जाना काफ़ी सेंसिबल ऑप्शन भी हो जाता है अगर आप ऑल्टो, वैगनार इस तरीके की गाड़ियों को अगर आपने अपनी लिस्ट में रखा हुआ है तो। तो फिलहाल आज इस गाड़ी की हम डिटेल में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में जहां हम डिटेल से बात करने वाले हैं celerio के बारे में। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं इस गाड़ी के फ्रंट फेशिया की, तो आप देखिए कि गाड़ी आपके सामने अपना स्टांस कैसा रखती है। Celerio का बिल्कुल जो हुड है वो आपको बिल्कुल फ्लैटर डाउन मिलता है, कोई क्रीजेस नहीं है और यहाँ पर सामने ग्रिल के ऊपर आकर जो है इसकी पूरा पर जो डिजाइन है वो उसके ऊपर ड्रॉप डाउन हो जाती है। क्रोम आपको देखने के लिए मिलती है। नीचे यहाँ पर आप देख रहे हैं स्किड प्लेट जो है आपको डिजाइन की गई है, बिल्कुल चिन के तरीके से डिजाइन है जो ओवरऑल इसकी गाड़ी के डिजाइन के साथ थोड़ा मैच होती है, अच्छी लगती है। फॉग लैंप्स आपको इसके टॉप वेरिएंट में मिलते ही है। और यहाँ अगर आप हेडलैम्प सेक्शन देखेंगे तो नॉर्मल हेडलैम्प्स जो है वो आपको दिए गए हैं, turn indicator, reflector base, halogen headlamps आपको मिलते हैं। फिर आप आइए गाड़ी की साइड प्रोफाइल में। साइड प्रोफाइल में इंटरेस्टिंग ये है कि आपको 15 इंच के प्रॉपर ब्लैक अलॉय जो है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। आगे आपको डिस्क ब्रेक मिलेगी, पीछे नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स दी गई हैं। 2435 mm का व्हील बेस जो है वो ये गाड़ी आपको ऑफर कर, ऑफर करती है और 170 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो योकोहामा के टायर्स जो है वो आपको ऑफर किए जाते हैं, काफी बढ़िया टायर्स जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। ORVM के ऊपर आप आएंगे तो नॉर्मल ORVM है जिसके ऊपर आपको इंडिकेटर देखने के लिए मिलेगा। नॉर्मल पुल अप स्टाइल में यहाँ पर आपको डोर हैंडल्स मिलेंगे। इस तरीके से रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया जो कि इस प्राइस टैग के साथ थोड़ा सा अजीब सा जरूर लगता है, क्योंकि ये थोड़ा सा ना तो देखने में उतना प्रीमियम लगता है, लेकिन डेफिनेटली एक फीचर जो है वो यहाँ पर जरूर एड ऑन हो जाता है। बी पिलर आपको ब्लैकड आउट मिलेगा। पीछे अगर आप आएंगे तो नॉर्मल यहाँ पर आपको पिलर दिया गया है, लेकिन ये जो आप विंडो ग्लास देख रहे हैं इसके बाद यहाँ पर जो plastic पार्ट है ये भी देखने में थोड़ा सा अगर आप ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा अजीब सा डेफिनेटली ये फील होता है, उतना सही दिखता नहीं है। फिर आप आ जाइए जरा इस गाड़ी की रेयर प्रोफाइल में। रेयर प्रोफाइल में सबसे पहले तो अगर मैं टेल लाइट्स की बात करूंगा तो ड्रॉपलेट स्टाइल जो है वो आपको टेल लाइट्स यहाँ पर दी जाती हैं। Stop lamp, turn indicator, reverse lamp आपको मिलेगा। पीछे अगर आप बम्पर पर आएंगे तो दो पार्किंग सेंसर है, एक आपको यहाँ दिया गया है, एक आपको यहाँ दिया गया है, दोनों ही रिफ्लेक्टर्स के बाहर की साइड में वहां पर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। Celerio पीछे मेंशन हुआ हुआ है, सुजुकी का लोगो आपको मिलेगा। सेम उसी तरीके से request sensor, pull up style में door handle, wiper, washer, defogger आपको मिलेगा। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। ये गाड़ी की ओवरऑल प्रोफाइल जो है वो आपके सामने आ जाती है। उसके बाद अगर आप इधर शिफ्ट होते हैं तो यहाँ से आप देखिए सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पर फ्यूल लिड जो है वो देखने के लिए मिलेगी। टैंक की कैपेसिटी जो है वो आपको मिलती है बत्तीस लीटर की। रिक्वेस्ट सेंसर जो है कीलेस एंट्री के लिए आपको इस साइड भी देखने के लिए मिलेगा। अंदर अगर आप कैबिन में आते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि celerio का ओवरऑल जो कैबिन है वो आपको कैसा मिलता है। प्रॉपर ब्लैक थीम जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। काफ़ी गाड़ी जो है स्पेशियस फील होती है, तो बहुत आराम से अगर आपकी हाइट छः फीट के पार भी है तो भी आप यहाँ पर काफ़ी ईजिली बैठ सकते हो। ये इस गाड़ी की बड़ी सही चीज़ है कि अगर भी आगे भी अगर कोई छः फीट का बंदा बैठा हो तो बहुत ईजिली पीछे भी इतनी हाइट का आराम से बंदा बैठ जाता है। स्पेस गाड़ी आपको काफ़ी सही ऑफर करती है। एक बार ज़रा पहले boot space की बात करते हैं। 313 लीटर का जो boot space है वो आपको celerio ऑफर करती है, जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल है। लेकिन इसकी लोडिंग लिप जो है वो डेफिनेटली थोड़ी हाई है, लेकिन उसके बावजूद भी सामान जो है वो आराम से यहाँ पर आपका काफ़ी इजीली सेटल हो जाता है। नीचे जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगा चौदह इंच का, यानी एक साइज छोटा जो है वो आपको स्पेयर व्हील मिलेगा और नॉर्मल स्टील व्हील जो है वो आपको यहाँ पर दिया गया है। पार्सल ट्रे डेफिनेटली ऑफर की जाती है। ऊपर अगर आप देखेंगे तो ये हार्ड plastic नहीं है, ये जो पैडिंग इस तरीके का जो Material होता है ना फाइबर टाइप, उसी तरीके का कुछ यहाँ पर जो है वो Material यूज़ किया गया है। अब आप करिए इसको क्लोज और यहाँ से आइए आप जरा एक बार गाड़ी के अंदर। सबसे पहली चीज तो चाबी जो है ना वो आपको गाड़ी के साथ ये स्मार्ट की इस तरीके से मिलती है। आगे आपको लॉक अनलॉक करने के लिए दोनों स्मार्ट की आपको मिलेंगे। पीछे ये सुजुकी का लोगो जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। और ड्राइवर सीट की अगर आप बात करेंगे, सबसे पहली चीज हेडरेस्ट जो है वो आपको फिक्स्ड मिलते हैं और पीछे भी जो है वो आपको हेडरेस्ट फिक्स ही मिलने वाले हैं। लेकिन सीट्स आपको सपोर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा देती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो मैनुअली आप इसकी हाइट वगैरह जो है वो आप डेफिनेटली एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो क्रोम रिंग जरूर यूज की गई है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन के पास। आइडल स्टार्ट स्टॉप जो है वो आपको यहाँ पर बटन देखने के लिए मिलेगा। इधर आपके प्रॉपर ORVM के कंट्रोल है, यहाँ से आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं और फोल्ड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप ये एसी वेंट्स देख रहे हैं, साइड में जो एसी वेंट्स हैं ये थोड़ी सी सिल्वर फिनिश आपको मिलेंगी, राउंड शेप में दिए गए हैं। सेंटर में जो अगर आप एसी वेंट देखेंगे वो तो कुछ इस तरीके से आपको फ्लैटर डाउन शेप जो है वो देखने के लिए मिलेगी। डोर पैड के ऊपर कोई पावर विंडो के कंट्रोल नहीं है। पावर विंडो के कंट्रोल आपको यहाँ पर दिए गए हैं टच स्क्रीन के नीचे, और पीछे वाली दोनों पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं हैंड ब्रेक के पास। नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है वो आपको मैकेनिकल हेडलाइट एडजस्टर मिलता है। इलेक्ट्रॉनिकल जो यहाँ पर रोलर होता है वो यहाँ पर नहीं दिया जाता। दोनों में डिफरेंस कैसे होता है वो पहले ही एक वीडियो चैनल के ऊपर है, शॉर्ट वीडियो, वो आप ऊपर आई बटन में आपको लिंक दूंगा, जाकर जरूर देखिएगा। नीचे अगर आप देखेंगे एबीसी तीनों पैडल है, प्रॉपर डेड पैडल जो है वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। और स्पेस भी अगर आप देखेंगे तो काफी सही स्पेस आपको यहाँ पर मिलता है, यानी अगर आपकी हाइट छह फीट के आसपास है तो भी आपके पास स्पेस यहाँ पर काफी सही रहने वाला है। फिर आप देखिए सबसे पहली चीज Steering व्हील, कोई लेदर रैप वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर कोई फ्लैट बॉटम भी नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी आपको यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपके वॉल्यूम वगैरह के कंट्रोल जो है वो आपको दिए गए हैं। टेलीफोनिक कंट्रोल्स, कॉल आपने उठाना है, काटना है, वॉइस कमांड वो आपको मिलेगा। टिल्ट एडजस्टमेंट जो है वो आपको इसमें मिल जाता है, टेलीस्कोपिक नहीं दिया जाता। इधर आपको देखेंगे वाइपर के कंट्रोल्स हैं, और इस साइड अगर आप शिफ्ट हो जाएंगे तो हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे।
सामने अगर मैं क्लस्टर की बात करूं तो यहाँ पर आपको प्रॉपर जो है स्पीडोमीटर टॉप स्पीड 180 तक है। इधर आपको डिजिटल में टैकोमीटर मिलेगा, टाइम वगैरह आपको आएगा, टोटल ऑडोमीटर, फ्यूल की गेज, और वही Maruti स्टाइल टॉगल जो है वो आपको मिलेगी ट्रिप ए बी वगैरह में एडजस्ट करने के लिए। रेंज वगैरह डेफिनेटली आपको विजिबल होगी। ये टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा जो Maruti की पहले हमने काफ़ी गाड़ियों में देखा है, अच्छा रिस्पॉन्स करता है, एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो वगैरह उसको सपोर्ट करता है, उससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका कोई स्मार्टफोन भी इससे कनेक्ट होगा तो भी काफ़ी सही फीचर्स आपको ऑफर करता है। दो एयरबैग आपको मिलते हैं। कैबिन में अगर आप देखेंगे तो ये छोटा सा एक ग्लॉब बॉक्स जो है वो आपके पास रहने वाला है। एसी के कंट्रोल्स हैं, लेकिन कोई ऑटो एसी का फीचर आपको नहीं मिलेगा। मैनुअली जो है वो आपको इसको सेट करना होगा। नीचे एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट है, यूएसबी और ऑक्स के लिए पोर्ट आपको मिलेगा। यहाँ पर थोड़ा space है, दो कप होल्डर है, पांच स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। बैठने के हिसाब से भी सीटें जो है वो आपको काफ़ी सही मिलती हैं, उससे रिलेटेड भी फिलहाल आपको कोई इतनी दिक्कत होगी नहीं। लेकिन मैं ये मानता हूं कि इसमें अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, क्योंकि गाड़ी में space आपको बढ़िया मिलता है। यहाँ पर आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा खासा खुला space है, कहीं शोल्डर वगैरह में आपको कोई दिक्कत नहीं होती, कोई arm rest वगैरह फिलहाल इस टॉप मॉडल में आपको नहीं दिया जाता। इधर आप देखेंगे वाइजर के ऊपर एक छोटा सा वैनिटी मिरर है, इस तरीके से कैमल लाइट, यहाँ पर आपको माइक मिलेगा वॉइस कमांड के लिए, डे एंड नाइट इस तरीके से I R V M जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगा, और इधर आपको सिर्फ मिलेगा टिकट होल्डर। पीछे अगर मैं आपको space दिखाऊं, ये सीट पूरी पीछे है, मैक्सिमम जितनी हो सकती है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं लगेगी, ना तो यहाँ पर नी रूम कम है ना लेग रूम कम है, लेकिन अंडर थाई सपोर्ट डेफिनेटली वो और बेहतर यहाँ पर किया जा सकता था, उसकी गुंजाइश थी। यहाँ पर आप आएंगे, Headrest जैसे मैंने आपको बताया फिक्स्ड है, साइड वाले दोनों पैसेंजर के लिए थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट है, सेंटर वाले को नॉर्मल लैप बेल्ट जो है वही देखने के लिए मिलेगी, और 60-40 का स्प्लिट रेशियो डेफिनेटली आपको यहाँ पर मिलता है। ऊपर अगर आप रूफ टॉप के ऊपर ग्रैब हैंडल्स देखेंगे तो ये सब फिक्स्ड है, तीन साइड पर आपको मिलेंगे ड्राइवर साइड को छोड़कर, और तीनों साइड में जो है वो आपको फिक्स्ड मिलने वाले हैं। तो सबसे मेन जो इस गाड़ी का प्लस पॉइंट है वो ये है कि गाड़ी आपको कैबिन में space जो है वो काफी बढ़िया ऑफर करती है। आगे भी आप छह फीट का बंदा बिठा दो, पीछे भी ठीक उसके आप बिठा दो, उसके बावजूद भी उन दोनों को कोई दिक्कत जो है वो नहीं होने वाली। दूसरा, गाड़ी की जो विड्थ है यानी इसकी चौड़ाई वो काफ़ी सही है, काफ़ी प्रैक्टिकल है। चौबीस सौ पैंतीस एम एम को व्हील बेस जो है वो भी आपको मिलता है, तो शोल्डर रूम वगैरह आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अब एक बार जरा एक बार इसके इंजन जो है वो भी मैं आपको बताता हूं कि वहां आपको क्या कुछ मिलता है। यहां पर आपको Maruti का k10C यानी एक लीटर का जो इंजन है वो आपको मिलेगा, जो डेफिनेटली एक थ्री cylinder यूनिट है, और ये जनरेट करता है 66 bhp की पावर और 89 न्यूटन मीटर का टॉर्क, वो भी 3500 आरपीएम पर। हुड में अगर आप देखेंगे कोई इंसुलेशन यूज यहाँ पर नहीं की गई है, एबीएस यूनिट वगैरह यहाँ पर आपको पीछे विजिबल हो रही होगी, काफी नीट एंड क्लीन प्लेसमेंट्स है, उससे रिलेटेड फिलहाल कोई दिक्कत आपको नहीं फील होगी। नीचे कोई अंडरबॉडी कवर जो है वो प्रोटेक्शन वगैरह यहाँ पर यूज नहीं की जाती, तो उसका थोड़ा सा आपको ध्यान जरूर रखना पड़ेगा कि गाड़ी आपकी ज़्यादा नीचे टच ना हो, क्योंकि यहाँ पर कोई प्रोटेक्शन जो है वो कंपनी आपको डेफिनेटली ऑफर नहीं करती। अब आप करिए यहाँ से इसे क्लोज। अब ये देखिए ये है celerio और बढ़िया एक प्रोफाइल जो है वो डेफिनेटली ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। साढ़े छः लाख रुपए इस गाड़ी के टॉप वेरिएंट का एक्स शोरूम है, जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल तो होता है, बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पर आपको इससे बढ़िया ऑन ऑफर चीज़ें मिल सकती हैं। तो ओवरऑल आपको celerio कैसी लगी, अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना। अगर आपके बारे में या आपका कोई आपके पास ये गाड़ी है या आपके किसी रिलेटिव के पास है और कोई आपका एक्सपीरियंस है इस गाड़ी से रिलेटेड तो वो ज़रूर शेयर करना। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, बहुत जल्द मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में। धन्यवाद।